तो दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर सामने आ रही है, जो एसएससी का नोटिफिकेशन आउट होना था। जैसा कि हम जानते हैं कि कुछले पिछले कुछ महीनों से इसमें काफ़ी डिले हो रहा था, ठीक है। इसमें लगभग मई में इसका official notification निकल जाना था, परंतु आप जानते हैं कि कोरोना के कारण इसमें डिले होता गया, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर जो एसएससी का नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुका है, ठीक है। तो बहुत बड़ी खुशखबरी है, इसी बात पर सभी लोग लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे इस सेशन को, ठीक है। तो इस वीडियो में हम पूरी डिटेल जानेंगे कि क्या क्या इसमें कितनी वैकेंसी निकली है, सैलरी कितनी है, आ, क्या form fee क्या है, सारी जितने भी आपके डाउट हैं वो इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखना है और, और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो एसएससी का जो नोटिफिकेशन, जैसा कि आप जानते हैं, मई में निकलना था, तो डिले होता गया और फाइनली आज जाकर निकला है। तो आज डेट है सत्रह जुलाई, आज ही ये नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं वन बाय वन स्टेप की, क्या क्या इसमें एलिजिबिलिटी क्या है, क्या क्या चीज़ें हैं। तो शुरू करते हैं आइए दोस्तों। तो सबसे पहले यहाँ पर तो सबसे पहले बात करते हैं इसके एप्लीकेशन फॉर्म start की, ठीक है। तो जो एप्लीकेशन form start होगा सत्रह सात दो हज़ार इक्कीस से, यानी कि सत्रह जुलाई दो हज़ार इक्कीस, यानी कि आज की ही तारीख से इसके फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। आप ऑनलाइन फॉर्म इसके भर सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी लास्ट डेट कब होने वाली है ऑनलाइन फॉर्म भरने की। तो दोस्तों वो आपकी होगी इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक, यानी कि करीबन आपके पास एक डेढ़ महीना का लगभग आपके पास समय है, ठीक है। तो आप फॉर्म भर सकते हैं इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक। इसके बाद बात करते हैं फ़ीस पेमेंट की। तो फ़ीस पेमेंट आप लगा सकते हो दोस्तों ऑनलाइन फ़ीस दो नौ दो हज़ार इक्कीस तक, ठीक है। ये आपको डेट दी गई है। उसके बाद यहाँ पर है, अगर आप चालान के थ्रू फीस जमा करते हैं, मतलब आप ऑफलाइन चालान, बैंक चालान के थ्रू अगर लगाते हैं, तो फिर आपको चार तारीख नौवां महीना दो हज़ार इक्कीस तक आपको समय दिया जाएगा, ठीक है। तो ये तो इसके इम्पोर्टेंट डेट्स की थी। अब आगे हम बढ़ते हैं और बात करते हैं दोस्तों इसके कुल पदों की, ठीक है। तो टोटल पद यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर, तो यानी कि बहुत बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा ज़्यादा बहुत ज़्यादा पद निकल रहे हैं, जिसमें से मेल के लिए बाईस हज़ार चार सौ चौबीस पद हैं और फीमेल के लिए अट्ठाईस सौ सैंतालीस पद हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसके कैटेगरी वाइज। तो यहाँ पर जो बीएसएफ के लिए टोटल पद निकले हुए हैं सात हज़ार पाँच सौ पैंतालीस, सी I S F के लिए अगर बात करें तो आठ आठ हज़ार चार सौ चौंसठ, सी आर पी एफ के लिए कोई भी पद नहीं है, जबकि एस एस बी के लिए अड़तीस सौ छः पद है और I T B P के लिए चौदह सौ इकतीस पद यहाँ पर निकले हुए हैं, ठीक है। अब बात करते हैं ए आर के लिए। तो ए आर के लिए यहाँ पर सैंतीस सौ पिचासी पद निकले हुए हैं। एन आई ए के लिए यहाँ पर कोई भी पद नहीं है, जबकि एस एस एफ के लिए दो सौ चालीस पद हैं। तो टोटल मिलाकर हमारे पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पद यहाँ पर निकले हुए हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद बात करते हैं हम इसके क्वालिफिकेशन की।
तो दोस्तों अगर आपने किसी भी बोर्ड से क्लास टेंथ पास किया है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हो, यानी कि आप फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। आप आपने सिर्फ टेंथ करा होना चाहिए। तो ये इसका क्वालिफिकेशन था। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं इसकी एज लिमिट की। तो एज लिमिट कितनी होनी चाहिए? तो एज लिमिट आपकी होगी मिनिमम अट्ठारह ईयर और मैक्सिमम तेईस ईयर, ठीक है। तो अट्ठारह और तेईस के बीच में अगर आपकी एज है, इतनी एज है, तो आपको ये फॉर्म आप भर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको एज रिलैक्शन रिलैक्सेशन भी मिल जाता है, लगभग O B C S C S T को पाँच साल का, ओ बी सी को तीन साल का। उसके लिए आप official notification चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब जो आपकी एज कैलकुलेट होगी वहाँ पर, वो आपकी होगी एक आठ दो हज़ार इक्कीस के बेस पर, ठीक है। तो इसके बेस पर आपकी एज कैलकुलेट होगी। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं दोस्तों इसके सैलरी की। तो सैलरी क्या होने वाली है, देखिए इसका जो पे स्केल होगा, पे लेवल थर्ड के अकॉर्डिंग आर एस इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ, यानी कि अच्छी खासी सैलरी है। तो ग्रेट अपॉर्चुनिटी आपके लिए। आप सभी लोग अगर एलिजिबल हों तो इस फॉर्म को ज़रूर भरिए, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं मिलती है, ठीक है। तो अब हमने इसकी पे स्केल के बारे में तो बात कर लिया, आगे बात करते हैं दोस्तों इसके form fee के बारे में, ठीक है। तो form fee के लिए जो फीस है यहाँ पर जनरल ओबीसी के लिए आपके लिए हंड्रेड रुपये फ़ीस है फॉर्म भरने की, जबकि एससी एसटी फीमेल या फिर कोई भी अदर एक्स सर्विसमैन होता है तो उसके लिए यहाँ पर कोई भी फीस form fee नहीं रखी गई है, ठीक है। तो आप केवल यहाँ पर एससी और सॉरी जनरल और ओबीसी के लिए सौ रुपये फीस है, बाकी अदरवाइज जितने भी हैं उनके लिए यहाँ पर कोई भी फीस नहीं है, ठीक है। तो ये तो फीस के बारे में था। आगे आगे बात करते हैं दोस्तों इसके syllabus के बारे में। देखिए इसका सबसे पहले टीयर वन होगा, टीयर वन जो कि आपका सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड, ठीक है। तो अब बात करते हैं इसके syllabus की। syllabus में क्या होगा, देखिए syllabus में इसके चार पार्ट होंगे टोटल। चार पार्ट में जो पहला पार्ट होगा वो रीजनिंग का होगा, second part general knowledge and GS का मतलब, और थर्ड पार्ट आपका एलिमेंट्री मैथमेटिक्स का होगा, और चौथा आपका इंग्लिश या हिंदी। इन दोनों में से आप एक कोई सा भी चूज कर सकते हो, ठीक है, अपने सुविधा अनुसार। तो टोटल सभी के पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन होंगे, यानी कि चारों को मिलाकर अगर हम बोलें तो सौ क्वेश्चन है, और सौ क्वेश्चन को आपके लिए नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा, यानी कि करीबन डेढ़ घंटे का समय आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो ये तो इसके syllabus के बारे में थी। अब तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, आपको ये खुशखबरी सुनकर अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ एक इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और शेयर कर दें अपने जितने भी दोस्त आपके तैयारी कर रहे थे। तो अब आपको क्या करना है, अब अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, अब अच्छे से आपको तैयारी करनी है और तैयारी करने में लग जाना है, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी बार बार आपको नहीं मिलने वाली है, ठीक है। तो अभी आपके पास टाइम होगा, क्योंकि अभी इसका जब टीयर वन होगा तो उसके लिए आपको एसएससी डेट बता देगा, ठीक है। तो तब तक आप तैयारी करते रहिए, बाकी बात आप अपना एग्ज़ाम में बेस्ट करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको यार वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक कर देंगे, और साथ ही मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में नोटिफिकेशन दे रखा है ऑफिशियल, उसको भी आप वहाँ से पढ़ सकते हो, ठीक है, अगर आपको और भी चीज़ें जाननी है तो। Thanks for watching यार, मिलते हैं अगली वीडियो में।